हेलो, तो यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे लगा के रखा हुआ है निफ्टी 50 का चार्ट। अभी निफ्टी 50 में कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स होने वाली है उसके बारे में बात करेंगे। उसके साथ में हम यहाँ पे ये भी देखने वाले हैं कि निफ्टी 50 किस तरीके से आज मोमेंटम दिया। निफ्टी 50 में अगर आप देखोगे तो कौन सा पैटर्न फॉर्म हुआ है, यहाँ पे एक लगभग डब्ल्यू पैटर्न फॉर्म होने की यहाँ पे कोशिश की जा रही है। अब ये कंप्लीट कहाँ पे होगा वो भी देखेंगे एंड उसके बाद में इंपॉर्टेंट टारगेट्स कौन सा होने वाले वो भी देखेंगे। उसके साथ साथ जो हमारा Free Telegram चैनल है, अगर आपने उसमें ज्वाइनिंग नहीं किया तो वहाँ पे भी आकर के आप ज्वाइनिंग कर सकते हो। ये टोटली फ्री होता है, ठीक है। अब ये फ्री है तो इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर के आप इसके अंदर ज्वाइनिंग कर सकते हो। अब देखने वाली बात यह है कि कल वाले वीडियो में हमने क्या बताया था, किस तरीके से मोमेंटम हुआ। अगर आप देखोगे तो हमारे पास एक ट्रेंड लाइन थी कल भी जो आ रही थी। मार्केट्स क्या करता है, लगभग उस ट्रेंड लाइन के पास आ जाता है, उस ट्रेंड लाइन को वो ब्रेक भी कर देता है। उसके बाद वो क्या करता है, यहाँ पे पीई वालों को एक्टिवेट कर देता है। क्या कर देता है वो, पीई वालों को एक्टिव कर देता है। उसके बाद में वो यहाँ पे ट्रैप जनरेट करता है। अब इसके बारे में लाइव मार्केट का अपडेट हमने यहाँ पे किया था लगभग, मतलब जो हमारा निफ्टी का प्रीमियम ग्रुप है उसका अपडेट हमने यहाँ पे किया था, ये यहाँ पे ये वाली जगह पे। ओके, अब ये ट्रैप जो जनरेट हुआ तो हमने उस ट्रैप को कैसे अवॉइड किया, कैसे हम उस ट्रैप से 100% यहाँ पे सेव हो चुके थे। देखिए, जब आपको ट्रैप अवॉइड करना होता है ना तो आपको ये समझना पड़ता है कि ट्रैप एक्चुअल में बन कहाँ रहा है। ओके, आपको ये समझना चाहिए कि ट्रैप बनता कैसे है। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो ट्रेंड लाइन अगर आप देखोगे ना तो मार्केट हमेशा अपनी ट्रेंड लाइन को फॉलो कर रहा है। ओके, मार्केट ऊपर निकलता है लेकिन वापस ट्रेंड लाइन के पास आकर के अभी वापस यहाँ से वो ऊपर निकलने की हाई पॉसिबिलिटी चांसेस हो सकती है। अब ये हाई चांसेस है कि ऐसा हो सकता है मार्केट्स में निफ्टी 50 में। क्यों? क्योंकि इसका ऑलरेडी लॉजिक हमने देख लिया है कि मार्केट ने यहाँ पे जो है वो ट्रैप कर लिया है, ठीक है। मतलब अभी यहाँ पे जितने लोगों ने पुट परचेस किया होगा अब वो वापस यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे वो पुट परचेस नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि उनको यहाँ पे मार्केट ने पुट परचेस करवा दिया और मार्केट ऊपर चले गया। अब इससे ये क्या होगा, इनको क्या लगने लगेगा कि जो अभी जो भी यहाँ पे पुट परचेस करेगा ना उसका लॉस होगा, और फिर मार्केट एक अपॉर्चुनिटी देगा आपको यहाँ पे पुट परचेस करने की। और तब जब मार्केट आपको पुट परचेस करने की अपॉर्चुनिटी देगा तब आप यहाँ पे पुट परचेस नहीं करोगे। ओके, आप यहाँ पे पुट परचेस नहीं करोगे एंड तब मार्केट नीचे जाएगा। अब ये सिंपल सा लॉजिक होता है। अब आप यहाँ पे पुट इसलिए परचेस नहीं करोगे क्योंकि आपने ऑलरेडी पुट यहाँ पे परचेस किया था एंड आपका यहाँ पे लॉसेस ऑलरेडी हो चुका था। जब आपका एक बार लॉस हो जाता है तो आप वापस वही चीज़ नहीं करते दोबारा, है ना। तो इस तरीके से आपको थोड़ा समझना होता है। लेकिन जो स्मार्ट होते हैं वो क्या करते हैं, भले ही उनका स्टॉप लॉस यहाँ पे हिट हो जाए, उनका स्टॉप लॉस यहाँ पे हिट हो जाए, वो वापस यहाँ पे री एंट्री डेफिनेटली करेगा। क्यों करेगा? क्योंकि वो एक और बार रिस्क लेगा। ओके, तो रिस्क को वो मैनेज करके चलता है।
उसके पास रिस्क मैनेजमेंट है। अब जिसके पास रिस्क मैनेजमेंट है वही ये चीज़ फॉलो करेगा। उसी को पता है कि हर एक चीज़ के साथ रिस्क मैनेजमेंट के साथ प्रॉफिट कैसे जनरेट करना है, किस तरीके से री एंट्री करना है, किस तरीके से अपने पैसे को जो है वो सेव करना है ताकि आने वाले अपॉर्चुनिटी उससे देखने मिले। उसके साथ में यहाँ पे देखिएगा मार्केट का ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन था। जब मार्केट अपने इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन को भी ब्रेक कर चुका है, ट्रेंड लाइन को भी ब्रेक करने के लिए रेडी हो चुका है, तो हाई पॉसिबिलिटी थी कि पुट यहाँ पे हेवी क्वांटिटी में परचेस हो गया था। मार्केट ने पुट वालों को बुला लिया, हंड्रेड परसेंट उन्हें परचेस करवा दिया, उसके बाद मार्केट ने रॉकेट किया। ओके, समझ रहे हो ये? कल का चार्ट में क्लियरली मार्केट आपको इंडिकेट कर रहा था कि ऊपर जाते वक्त यहाँ पे क्या हुआ है, समझो यहाँ पे हुआ है कॉल, यहाँ पे ऊपर कॉल वाला बैठा है, नीचे पुट वाला बैठा है। अब यहाँ पे कॉल वाला पुट वाला दोनों बैठा है। जब मार्केट यहाँ से ऊपर गया तो जिसके पास भी पुट था वो तो बेचारा गया लॉस के अंदर, जिसके पास यहाँ पे सीई होल्ड था और मार्केट ऊपर ओपन हुआ वो खुश हो गया। जब मार्केट नीचे आ रहा था उसने क्या सोचा, ये एक पुल बैक है, तो उसका भी लॉस हो गया। जब मार्केट नीचे जाने लगा तो यहाँ पे जिसका कल लॉस हुआ था उसने आज दोबारा एंट्री कर लिया। तो इसमें हुआ क्या कि जो दो एंट्री हुए थे मार्केट्स के अंदर, CE side and PE side दोनों के लॉसेस हो गए, और उसके बाद मार्केट ने अपना असली रूप दिखा दिया। अब मार्केट में क्या है कि बड़ा मूव कहाँ पे आएगा। अगर आपको एक इंपॉर्टेंट चीज़ पता है मार्केट्स के अंदर तो वो है एक नंबर, दो नंबर, टू बॉटम सेटअप, इसे बोलते हैं डबल बॉटम सेटअप। ये काम कैसे करता है? इसे काम करने के लिए हमें चाहिए दो बॉटम जो हमारे पास ऑलरेडी मिल चुके हैं। उसके बाद में हमें चाहिए दो प्रॉपर एलिवेटेड जो मिल चुके हैं, ठीक है, number one, number two, two bottom plus trend line, trend line, two bottoms. तो दो कंफर्मेशन के साथ हम यहाँ से ऊपर का प्लान कर सकते हैं। कब? जब मार्केट 19,400 के ऊपर सस्टेनिंग शुरू करेगा तब। अगर मार्केट यहाँ पे सस्टेन नहीं हो पा रहा है एंड यहाँ से वो नीचे आने की कोशिश कर रहा है, तो यहाँ पे क्या होता है, जो भी यहाँ पे यहाँ पे पुट परचेस करने के लिए रेडी था वो यहाँ पे आ जाएगा, फुल क्वांटिटीज के, के साथ पुट में एंट्री करेगा।
अब यहाँ पे कौन सा पुट एंट्री करने वाला है? अभी थोड़े टाइम पहले मैंने आपको क्या बताया कि वो लोग जिसने भी पुट के लिए यहाँ पे वेट किया है, जिसने यहाँ पे, यहाँ पे और वो जो एंट्री पे पुट के लिए जिसने वेट किया है, जो अपना रिस्क मैनेजमेंट को फॉलो करते हुए चल रहा है, वो सब पुट के लिए यहाँ पे वेट कर रहे होंगे। जैसे कि अगर उसके पास 1500 रुपीज़ का स्टॉप लॉस है तो वो 500, 500 एंड 500 तीन बार डिवाइड कर लेगा। उसके बाद जो आखिरी 500 का लॉस उसके पास बचा हुआ है वो यहाँ पे लगा देगा और यहाँ पे उसका बड़ा प्रॉफिट हो सकता है, हाई पॉसिबिलिटी हो सकती है। ऐसा क्यों है? क्योंकि ऑलरेडी मार्केट ने दो बार ट्रैप कर लिया है। कहाँ पे ट्रैप किया है वो मैंने आपको यहाँ पे ऑलरेडी बता दिया है कि ट्रैपिंग मार्केट ने कहाँ पे एंड कैसे कर लिया है। उसके बाद ये क्या है, ये हमारा निफ्टी बैंक है, जो भी एक आ, देखो स्टार्टिंग में मार्केट ने क्या किया, प्रॉफिट दिला दिया, उसके बाद साइडवे हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसके बाद में हमारा टोटली फ्री यूट्यूब चैनल है, 32,000 मेंबर्स वहाँ पे ऑलरेडी ज्वाइन कर चुके हैं। अगर आपने ज्वाइनिंग नहीं किया तो आप भी आकर के यहाँ पे ज्वाइन कर लीजिए, ये टोटली फ्री है। एजुकेशनल वीडियोस आपको यहाँ पे मिलता है, वो भी टोटली फ्री, कोई भी चार्ज नहीं देना है, टोटली फ्री है। तो इसे सब्सक्राइब कर लो। ये जो लिंक आप यहाँ पे देख सकते हो टेलीग्राम वाला, ये भी फ्री है, इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, तो यहाँ पे आकर के भी आप ज्वाइनिंग कर सकते हो।